प्रदेश में होने वाले विधानसभा चुनाव को लेकर जहां दावेदारों ने राजनीतिक पार्टियों की नाक में दम कर रखा है, तो वहीं दूसरी ओर दल बदल की राजनीति का दौर भी जारी है। ऐसे में अब भाजपा को महू विधानसभा से एक और तगड़ा झटका लगा, जहां भाजपा के वरिष्ठ नेता रामकिशोर शुक्ला ने भाजपा का दामन छोड़ दिया और कांग्रेस का दामन थाम लिया और अपनी तैयारियां शुरू कर दी। देखिए रिपोर्ट।
दरअसल जैसे जैसे विधानसभा चुनाव नजदीक आते जा रहे हैं, वैसे ही वैसे भाजपा का दामन छोड़ने वालों की फहरिस्त भी लंबी होती जा रही है और उसी कड़ी में भाजपा को एक और झटका महू विधानसभा से लगा, जहां भाजपा नेता रामकिशोर शुक्ला ने पूर्व मंत्री सज्जन सिंह वर्मा के नेतृत्व में घर वापसी का ऐलान कर दिया और रामकिशोर शुक्ला Kamalnath की ईमानदारी और कांग्रेस की रीति नीति से प्रभावित होकर कांग्रेस का दामन थाम रहे हैं।
पिछले बीस वर्ष से मैं भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता रहा। कोई पदवद की कभी कोई चिंता पाली नहीं, किंतु अब पिछले समय से मैं देख रहा हूँ कि लगातार बाहरी प्रत्याशी को भारतीय जनता पार्टी में भेजा जा रहा है, जहाँ कहीं भी कहीं टिकट नहीं मिलता है उसको इंदौर में, उनको महू पे शिफ्ट कर दिया जाता है। मतलब महू को एक चरागाह की तरह अगर पार्टी समझ रही है तो यहाँ के नागरिकों में रोष है। और अभी पिछले दिनों तो यहाँ बोर्ड भी लगा दिए नागरिकों ने कि यहाँ स्थानीय प्रत्याशी ही दिया जाए, लेकिन पिछले एक माह में सब लोग इंतजार कर रहे थे कि शायद स्थानीय प्रत्याशी का कोई चेहरा कोई भी किसी को भी दे, स्थानीय हो या कम से कम जो यहाँ के नागरिकों की सेवा करे, यहाँ रहे, लोग उससे मिल सके, उसके सुख दुख में जा सके, वो यहाँ सुख दुख में जा सके, लेकिन उसकी कोई चिंता ही नहीं है पार्टी को। तो उसके कारण स्थानीय प्रत्याशी को लेकर के मैंने आज ये निर्णय लिया गया अपने कांग्रेस परिवार में ही शामिल होकर और Kamalnath जी जैसा जो ईमानदार नेतृत्व है उसके साथ में काम करेंगे।
आपको बता दें कि रामकिशोर शुक्ला अपने सैकड़ों समर्थकों के साथ इंदौर में पूर्व मुख्यमंत्री Kamalnath के सामने कांग्रेस की सदस्यता लेंगे। बता दें कि डेढ़ दशक से अधिक समय से शुक्ला भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता के रूप में काम कर रहे थे, जहां भाजपा के पूर्व विधायक रहे स्वर्गीय भैरूलाल पाटीदार ने वर्ष 2003 में कांग्रेस नेता रहे रामकिशोर शुक्ला को भाजपा की सदस्यता दिलवाई थी। शुक्ला तब से लेकर अब तक भारतीय जनता पार्टी का काम कर रहे थे। Bureau report, MP news, Mhow.